दोस्तों, अक्सर आपने देखा होगा कि जब भी हम पूजा के समय ईश्वर का ध्यान करते हैं तो कई बार हमारी आंखों से आंसू आ जाते हैं। हमारा हृदय रोम रोम ईश्वर को पुकारता है और पूजा करते समय हमारे आसपास का वातावरण भी शुद्ध हो जाता है। दुखों का माहौल भी खुशी में बदल जाता है। आप कितने भी चिंतित क्यों ना हो, आपको अच्छा लगने लगता है। तो आखिर इन सब का क्या मतलब होता है? या फिर आपने देखा होगा कि कई बार विद्यार्थी पढ़ाई करते समय माँ सरस्वती का ध्यान करते हैं तो उनकी आंखों से आंसू आने लगते हैं अथवा अचानक से नींद आने लगती है। तो इन सब का क्या अर्थ होता है? दोस्तों, जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखना और सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में लिखें जय श्री कृष्ण। दोस्तों, सबसे पहली बात, आंखों से आंसू आना। अगर आप ईश्वर की आराधना में बैठे हो और अचानक से आपकी आंखों से आंसू आ जाते हैं तो ये ईश्वर का संकेत है कि आपकी आत्मा का ईश्वरीय शक्ति से मिलन हो चुका है तथा ऐसे समय में ईश्वर को आप अपनी मनोकामना अवश्य बताएं, क्योंकि ये आपकी सच्ची भक्ति है। जब कोई सच्चे हृदय से ईश्वर को पुकारता है तो आंखों से आंसू आवश्यक आते हैं। शास्त्रों के अनुसार पूजा करते समय जिस व्यक्ति की आंखों से आंसू आ जाते हैं तो वह व्यक्ति ईश्वर की कृपा पा लेता है। ऐसे व्यक्ति सच्चे हृदय वाले होते हैं। साथ ही साथ पूजा करते समय आंखों से आंसू आने का यह भी मतलब होता है कि आपके अंतर्मन की बुराई की सफाई हो रही है और आपका अंतर्मन शुद्ध हो रहा है। दोस्तों, दूसरी बात, जलाई हुई ज्योत का बढ़ना। दोस्तों, अग्निपथ पंच तत्वों में से एक है। इसमें भगवान शिव शंकर का वास होता है। अगर आप पूजा कर रहे हैं और अचानक आपके सामने रखी हुई दीपक की ज्योति बढ़ जाए तो ये एक ईश्वर का संकेत है कि वह आपकी पूजा और सच्ची भक्ति से प्रसन्न है। तीसरी बात, धूप बत्ती का धुआं। यदि आप पूजा करते समय ये देखते हैं कि आपके द्वारा जलाई गई अगरबत्ती एवं धूप बत्ती का धुआं इष्ट देव की प्रतिमा की ओर जा रहा हो तो इसका अर्थ है कि ईश्वर ने आपकी पूजा को स्वीकार कर लिया है और ऐसे समय में आप अपनी मनोकामना अपने इष्ट देव को अवश्य बताएं। दोस्तों, चौथी बात, द्वार पर गाय का आना। भगवान शिव की आरती एवं पूजा के समय यदि गाय द्वार पर आती है तो इसे बहुत ही शुभ संकेत माना जाता है। इसीलिए द्वार पर आए हुए गाय की पूजा अवश्य करें और माथे पर तिलक लगाना ना भूलें एवं उसे रोटी खिलाएं और हाथ जोड़कर आपको अपनी मनोकामना गौ माता को अवश्य बतानी चाहिए। तो दोस्तों, धन्यवाद।